नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा, स्वागत है आपका इट इज़ नेहा में। तो चल रही है अपनी NTT की तैयारी और जो कि ऑलमोस्ट जो पूरा सिलेबस है वो कंप्लीट हो चुका है, आपका जो मॉक टेस्ट है वो चल रहा है। तो मैं आशा कर रही हूँ कि आप जो है पूरा अच्छे से रिवाइज़ कर रहे होंगे, क्योंकि रिवाइज़ जो है एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अभी जो टाइम है उसमें खाली आपको जो रिवीजन करना है, कोई नई चीज़ें नहीं पढ़नी है। खाली अगर कुछ सिलेबस में कुछ स्पेसिफिकली जो अगर टॉपिक है तो आप उसको और थोड़ा डिटेल पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप कोई नई चीज़ें ना पढ़े कि अलग कोई बस अभी कोई बुक खरीद के ला रहे हैं फिर उसको पढ़ रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करिए। जो भी आपने जिस भी बुक से किसी भी सोर्स से पढ़ा है तो वही पढ़े। और रही बात जो भी रिसेंटली जो आपके मॉक टेस्ट जो मैंने ली है तो उसका जो स्कोर है तो वो बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइंग है। मुझे बहुत ही खुशी हुई आपके जो स्कोर जान के, आपका स्कोर है वो बहुत ही अच्छा रहा है। तो कहीं ना कहीं कि मुझे ये भी खुशी होती है कि मैं आपकी थोड़ी बहुत जो है हेल्प कर पाई हूँ और मैं आपके एग्ज़ाम तक है तो वो पूरी हेल्प करूँगी, मेरी हंड्रेड परसेंट दूँगी मैं अपना। और आप भी जो है बस खाली रिवीजन पे और अपने जो मॉक टेस्ट पे ज़्यादा जोर दें, पहली बात तो ये है। और जो आज का जो अपना टॉपिक है वो बेसिकली जो डिसलेक्सिया डिस्प्रेक्सिया के बारे में है। तो ये टॉपिक इसलिए मैंने लिया है क्योंकि जो भी अभी ऑनगोइंग एग्ज़ाम जो हो रही है टीचिंग की, तो चाहे एक लो लेवल पे हो, हाई लेवल पे हो, किसी भी लेवल पे हो, ये बहुत ही पूछा जाता है, कॉमन है। तो ये प्री प्राइमरी पे लेवल पे भी है कि डिसलेक्सिया क्या है इन बारे में। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके स्पेसिफिकली जो है आपके सिलेबस में मेंशन हो, ये आपके इसी सिलेबस से रिलेटेड है। तो इसलिए आज अपन जो पढ़ेंगे वो डिसलेक्सिया के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में है, बहुत ही आपको समझ में आ जाएगा पढ़, एक बार पढ़ने के बाद ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट जो है और जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं वो है डिसलेक्सिया एंड डिस्कैलकुलिया और डिस्प्रेक्सिया। तो इन तीनों के बारे में अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है डिसलेक्सिया। तो यह है अधिगम विकलांगता के अंतर्गत आता है। तो उसको अधिगम विकार के अंतर भी कहते हैं, अधिगम असक्षमता भी कह देते हैं, जो कि हमें वाणी या लिखित भाषा को उच्चारित करते समय दिखाई देती है। बाल विकास शास्त्र के अनुसार पढ़ने की असक्षमता या विकार को ही डिसलेक्सिया कहते हैं। तो इसका जो डिसलेक्सिया का जो रिलेशन है वो खाली मंदबुद्धि बच्चों से या कमज़ोर बच्चों से ही नहीं है, ये किसी को भी हो सकती है। जो हालांकि जो अल्बर्ट आइंस्टाइन थे और बहुत बड़े-बड़े जो राइटर्स हैं, बहुत लोगों को होती है। ऐसा नहीं है कि लो आईक्यू वाले बच्चों को या फिर इन जो व्यक्तियों को होती है, ये किसी भी इंसान को हो सकती है। आपको भी कुछ वर्ड्स में हो सकती है, मुझे भी हो सकती है। तो ज़रूरी नहीं है कि वो पता चले। तो डिसलेक्सिया कई बार एक छुपी हुई भी बीमारी होती है, वो बहुत कम पता चलती है, लेकिन मोस्टली जो देखा जाता है।
जैसे वोज लिखा हुआ है तो इसको जो है सौ पढ़ना, ठीक है, इस टाइप से हो सकता है, या फिर जो है ये जो स लिखा हुआ है तो जैसे ये स है तो इस स को स बोलते हैं, अगर उस श को भी अगर स बोलेंगे, बहुत बार ऐसा बोला जाता है कि जो श है उसको भी सही बोल दिया जाता है, तो भी एक तरह से एक डिस्लेक्सिया होता है। हालाँकि अचानक से नहीं कि बार बार एक ही वर्ड को अगर उसको ठीक से प्रोनाउंस नहीं किया जाता है तो भी एक डिस्लेक्सिया माना जाता है, कई लोग जो है नहीं कर पाते हैं। तो एक उसको प्रोनाउंस करने में भी किसी भी पर्टिकुलर वर्ड को या पढ़ने में अगर प्रॉब्लम आ रही है तो वो डिस्लेक्सिया से संबंधित है पढ़ने से। तो इसमें आपको समझ में आया होगा कि डिस्लेक्सिया है वो पठन विकार है। तो बहुत ही इजी लैंग्वेज है, अच्छे से समझ में आ गया होगा, इससे बाहर कुछ नहीं है। डिस्लेक्सिया में इसके अलावा कुछ नहीं पूछा जाता है कि। और जो नेक्स्ट है, और ये भी चीज़ है कि इस तरह की जो चीज़ें हैं अगर उनको सही गाइडलाइन दी जाए, अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाता है तो ये सही हो सकती है। ऐसा नहीं कि ये बस परमानेंट बीमारियां हैं, ऐसी बीमारियां नहीं हैं। अगर सही गाइडलाइन दी जाती है, अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाता है, जो भी रिक्वायरमेंट्स है वो बच्चे की पूरी की जाती है तो ये ठीक हो जाती है। तो ये भी चीज़ है। उसके बाद है डिस्कैलकुलिया। तो डिस्कैलकुलिया से तात्पर्य है गणना संबंधी अक्षमता, अर्थात यह गणित से जुड़ी समस्या है। यह गणित शिक्षण का एक महत्वपूर्ण बिंदु है। तो कई बार जैसे प्री प्राइमरी लेवल पे जो है काउंटिंग से हो सकती है कि बच्चा ठीक से काउंटिंग नहीं सीख पा रहा है, जैसे आ, कोई भी सीक्वेंस में उस सीक्वेंस में नहीं बता पा रहा है, किसी डिजिट को नहीं पहचान पा रहा है, तो वो भी एक डिस्कैलकुलिया हो सकता है। तो डिस्कैलकुलिया तो आप इससे ये पता लगा सकते हैं कि जैसे कैलकुलिया में कैलकुलेटर वाला जो साउंड हो रहा है तो उसी के रिगार्डिंग है ये। तो इससे समझ समझ सकते हैं कैलकुलेशन। तो ये मेनली जो होती है वो मैथ्स में होती है, तो आप गणित संबंधी जो है इसको विकार समझेंगे। तो ये समझ में आ गया होगा आपको। इसके बाद जो है डिस्प्रैक्सिया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यह विकास संबंधी कमी से जुड़ा विकार है जो दिमागी संदेशों के समन्वय को प्रभावित करता है, जैसे कि आपके गत्यात्मक विकास को बताया गया है। तो इसमें जो है डिस्प्रेक्सिया उसी से संबंधित है। जैसे कि डिस्प्रेक्सिया से पीड़ित बच्चे निम्नलिखित कार्यों को करने में कठिनाई महसूस करते हैं, जैसे दांतों को ब्रश करने में, जूते के फीते बांधने में और चीज़ों को पकड़े रहने में। तो जब गत्यात्मक विकास आपको दे रखा है तो डिस्प्रेक्सिया ज़रूर से संबंधित है, तो आप इसको अच्छे से ध्यान में रखें। तो ये तीन जो इम्पॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिए हैं, क्योंकि डिस्प्रेक्सिया में जो है बच्चों को ठीक से दांत जो ब्रश करने में बहुत दिक्कत आती है और जो अपने जूते के फीते बांधने में, तो ये सभी जो है गत्यात्मक विकास से संबंधित है, तो वो चीज़ है।
क्योंकि इसमें जो है मांसपेशियाँ काम आ रही है तो और जो ग्रोस मोटर स्किल्स है, फाइन मोटर स्किल्स है, वो भी इसमें इंक्लूड है। तो आप इन तीनों को अच्छे से पढ़ के एक बार पढ़ लेंगे। आखिर एक वीडियो देख लिया तो आपको समझ में आ जाएगा और खाली उसके अलावा कुछ नहीं है। तो ये मैंने तीनों समझा दिए हैं। और इसके अलावा रही बात अगर आपके एडमिट कार्ड की है तो आज तो जो है संडे है तो मुझे नहीं लगता आज आएगा, तो कल जो है आपका एडमिट कार्ड ज़रूर आ जाएगा। तो आप एडमिट कार्ड के लिए बिल्कुल भी वरी ना करें, क्योंकि सेवन डेज़ पहले जो है एडमिट कार्ड आ जाता है। तो आज तो संडे है इसलिए छुट्टी है तो नहीं आएगा, तो कल ज़रूर आ जाएगा। और इसके अलावा जो है आप एक चीज़ कर सकते हैं, जैसे कि तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो एसएसओ पे आएगा। तो एसएसओ जो है वो सिंगल साइन ऑन जो आईडी है इसी से आपने रजिस्टर किया होगा जो भी एग्ज़ाम के लिए है ऑनलाइन जब हुआ था। तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो एसएसओ पे ही आएगा, तो ये बात आप ध्यान रखें। तो अगर आपके पास आईडी पासवर्ड अगर कहीं भी रखे हैं आपने भूल गए हैं तो आप उसको, अगर आपको आईडी याद है तो आप सीधा सा है जो जीमेल पे जाएंगे तो जीमेल पे जो है आपको मिल जाएगा। ऐसे तो सर्च कर लेना, उसमें आपको जब भी रजिस्टर किया होगा आपने तो रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपको मिला होगा, तो वो चीज़ है तो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जैसे ही कल एडमिट कार्ड आएंगे तो आप फटाफट से जो है आईडी पासवर्ड लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड देख सकते हैं। पहली चीज़ तो ये है, जिससे कि आपको जो है कहीं जाना नहीं पड़ेगा कि बस कि आप ई मित्र पे जाके फिर ही पूछेंगे। तो अगर आपको जो अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी और जो अगर पासवर्ड याद है तो अपना खुद चेक कर लेंगे। तो ये मैंने बता दिया है कि आप जो है अगर आपको याद नहीं है, भूल गए हैं, तो आपको जीमेल तो याद होगा ही, तो आप अपनी जो है जीमेल बॉक्स जो है वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपका एडमिट कार्ड है वो एस एस ओ पे ही आएगा, तो ये बात ध्यान रखें। तो आज आप ये काम कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप जो ड्रेस कोड है वो इस एग्ज़ाम में जो RSSB की जो एग्ज़ाम होती है उसमें ड्रेस कोड जो फॉलो होता है, तो आप हर तरह की ड्रेस नहीं पहन के आ सकते हैं। तो इसमें जो स्वेटर जो भी पहन के आएंगे, क्योंकि सर्दी चल रही है, तो आप ऐसा स्वेटर पहन के आएँ जिसमें जो बहुत सारे बटन वगैरह ना हो। तो आप अगर ऐसा नहीं है अगर आपके पास कि बहुत सारे बटन वाले स्वेटर हैं तो आप वो चीज़ देख सकते हैं या फिर ला सकते हैं ख़रीद के, तो वो चीज़ है। और इसके अलावा तो इम्पोर्टेंट जो था वो मैंने बता दिया है। और अगर आपको अभी भी कोई क्वेरी रहती है किसी सिलेबस के अंदर तो आप मुझे पूछ सकते हैं, तो मैं ज़रूर आपकी हेल्प करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं एग्ज़ाम को। और अपना जो रिवीजन है वो ज़्यादा से ज़्यादा करें। एंड थैंक यू. और अगर आपको ये वीडियो जो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें एंड शेयर करें, और पहली बार इस चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें। And thank you for watching my videos.